सब्सक्राइब तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कि लास तोयल पायता सुमिता अरोड़ा जो भो खमारी है उसका फिप्टर चैप्टर जो है डाटर हैं लिए आज उसकी वीडियो नमर फूरत लेकर आए हैं जिसमें हम सीखेंगे कि हम टैल फंक्सन का यूज कैसे कर सकत हैं तो हम तो हम टैल संवसा ऐसीव फंक्शन के बारे पढ़ेंगे तैल संझम जो होता है वह आपकी जो आपski आपने शिप कर रखे हैं अपने हमें पटाता यह सीखेंग , बताता है है लेकर वो उसके पोइंटार चैंज कर सकते हैं उसमें कर सकते हैं तो आज हम दो फॉंक्शन के बारे में पड़ेंगे चलिए श्टार्ट तो सबसे पहले याज हम TEL Function के बारेंगे उसके बाद पढ़ेंगे सीख neighbor हम आपको बताए जो TEL Function और जो שीख function होता इन दोनों function को file pointer location function वोला जाता है क्योंकि हमें file की location बताते है file pointer हमारा किहां और करेंट में वह पोरजीशन बताते हैं के स्टेकर हैं चलिह हम सब से पहले tell function के बात करते हैं प्रोग्ण द्कितें के tell function के पैसे हमMe owner name Boost और다 को पांपर पर हमारा porem avoir a श्कोन अध्याम किया है उसके बाद हम dot लगाती है out के बाद हमें tell function लगाना होता है कि ये कुछ सरी के सब दिया गया है हम program start करते हैं उसके बाद आपको अच्छे समझ अमंझ में आएगा है कि कासी करते हैं तो program start करने सब board पहले फाइल open करना next papers open पंखू अपना करनी पड़ेंगी जूह ने आपको फश्ट वीडियो में बताया है कि आप कैसे ऊपन कर सकते हैं उसके बाद अब न कैसे उपन कर सकते हैं न्यूंट सेल मिय। उसके książ करना पड़ेगा खंप सिर्फ एक लिम इुपकन कर पर आप आप नाम यहां पर डिस्पले हो रहा है इसका मतलब पॉइंटर कीकर पोइंटर कि करेंगी कि करेंट पोईंटर कि कृएंटर की थेकने कर तो फायल का नाम लिखना उतए है तो फायल का लुख लिए यहां पर देना पटते है कि सैंड आ demand लीकल में उफन कर लेते हैं तो धीकल मोड के लिए हमने यहां पर दे लिया आग उसके बाद मैं से जोलिय पुछ मैसिस प्रींट करा दें तो हमें डबल इंवर्टेट के लिखना पड़ता है तो यहां पर लिख देते हैं इनिसियल फाइल पॉइंटर पोई शाय जाए तो यहां पर आपको मैसेज प्रिंट कर लिना सबसे पहले हमने मैसेज प्रिंट करा दियाने सियल हुआ फायल पॉइंटर फोजी सने हैम पेहां यहां पर इतना तो message display हो जाएगा यहां पर प्रोग्राम यूज कर रहे हैं वहां पर message display हो जाएगा और इसके बाद हम क्या print कराना चाहते हैं जो हमारी fh यह जो file हमने open कर रखी है fh में restore कर रखी है तो बहां पर fh.tel function का यूज करते हैं हमने आपको syntax में बताया था जो file object होता है .tel इस तरीके से open कर लेते हैं अगर हम यहां पर इसे run कराएं तो अभी हमारी current position आ जाएगी चलिए run करा के देखते हैं देखिए हमने run कराएं आप देख सकते हैं यहां पर लिखके आ गया initially file pointer position ने जाए यह जीरो जो अभी message था फ्रेंट हो गया उसके बार हमारी जो file pointer है वह जीरो पर रहे ठीक है उसके बार हम देखते हैं दोवारा से सब्सक्राइब करा कि यह थोड़ा यहां पर यह जो आ गया से हम कट कर देते हैं तो इस तरी के से हमने देख देख ली अगर हम यहीं पर कुछ lines read करवा दें पहले ही बता चुके हैं आपको तो यहां पर हम कुछ दी जो वाइट से उन्हें कुछ अजित कर देखते हैं कि हमारे फायल फॉइंट रिड करके साहँ पर पांच गया है तो हम्हें पॉछिसें मालूम चल जाए तो सबसे पहले हमें print करा देना यहां पर इख हुआ है । के बाद हमें मैसेज ऐसे उपर डिस्प्ली यह उसे तरीके से करवा दिए आप जितनी वाइट कुछ भी करवा सकते हैं मैसेज में हम करवा दो हमने रीट कर लिए हैं यह जो फाइव इसके फाइव वाइट जो है रीडार ठीक है आप इस तरी के समय से यहां पर हमने प्रिंट करा दिया तो इह मैसेज डिस्पली हो जाएगा उसके बाद हम चाहते हैं कि क्या लिखके आजाए हमारी फाइल पॉइंटर आप है वो लिखके आजाए ता मैं मालूम है जे दीड हो गई है लाइन उसके बाद हम अभी हमें लाइन को जीट करवा देना है तो एप फैस दीट के लिए हम दीट फंक्शन यूज करते हैं और आप कितनी करेक्टर दीट आप यहां पर इस पेस जो था हमारा उसे भी एज़ चरेक्टर वाइट यूज की वाइट माना गया है इसलिए यहां पर वाइन टू थी फूर फाइव वह फाइट तर इसके बाद हम देखते हैं कि हमने फाइब यहां पर आप हमारी फाइल है वह कहां पर पहुंचिए ति इसके लिए फिर सम्तिर पॉल्चन यूज कराते हैं फ्रेंट यहां पर मैंसे इस्पिल करा देते हैं आप्र गैद के अप्टर गैदिन दी वाइंट जातिया आप्टर दीदिग दफाइल तो फाइल पोइंटर एक है को इस दित्प्ली हो जाएगा कि अब यहां पर हम इतना तो हमारा मैसेज डिस्पले होगा अगर आपको करवाने तो आप करवा सकते हैं वेरना कोई ज़ुरुत नहीं है डिस्प्ले करने की डायक्त अब अप यहां पर हम लिखा देरा है आप देखते हैं कि आप हमारा जो तो आप मालूं चले कि हमारी करेंट पोजिशन कहा है तो चलिए रण करा लेंगे आप देखें इनिसियली जो फोजिशन थे वह हमारी जीजो फिती क्या पर अमने एक वी लाइंस देख ती तो उसके बाद लिखके आघा है था फाइव और जानन प्रड़रा जहिए लिए इसके बाद आप लिए जीए पिना फालमारा फाइल प्रश्चं शुरिक सबोर्ढ़ना करके सकते हैं इसके बाद थे क्लादेशए क्लिए फ़्रग चलिए इस एंताल सब्सक्रां प्लीए से कट कर लिया है अब हम देखते हैं सीग फांक्शन का आप सिंटेक्स देख लीजिए कुछ इस तरीकी का होता है इसमें होता है उसके फाल अबझोट आप मालु में आपर फाल उपन करते हैं इस अपच्छेट में इससे वाल अबजेक्ट बोलते हैं उसमें जो हमेर आर्गमेंट आपसेट और मोड नोधर इंपरतं झाल नहें होते हैं दो अबबान предлаг अबार्फेशन को को मतलब होता है जो आपकी फाइल है beginning मैं रहिए का वाहना यहाद यहाँ जोista होता है मतलब जो आपकी फाइल की पूनिसन जो करेंट में आपकी फाइल पोई पृजी इसन मैं उसका मतलब होता है रॉइत का मतलब होता है end of the line यानि जी दो बिगनिंग बंद जो आपकी करेंट पोजिसान है वो करेंट पोजिसान कहीं पर भी हो सकती है और टू का मतलब होता है last of the file एक बात याद रखिए कि जो आपकी file अगर आप two mode देते हो उसके मतलब है आप उसके forward नहीं जा सकते हो यानि आपकी जो two का मतलब होता है end of line end of line के आप forward नहीं जा सकते हो इसलिए आपको backward आना पड़ता है और जो beginning यानि आप जीड़ो दोगे तो हाप आप आप पर backward नहीं जा सकते हो वहाँ पर आपको forward आना पड़ेगा तो इन दो चीज़ों को यहाँ पर ध्यान रखना होता है इसके बाद चलिए हम इस्टार्ट करते हैं सीक फंक्शन का प्रोग्राम कैसे यूज़ करते हैं सबसे पहले हमें फाइल ओपन कर लेने होती है कोई सब भी हम यहाँ पर बैरिवल ले सकते हैं तो यहाँ फाइल ओपन कर लेते हैं नम फंक्शन का यूज़ करेंगे इसके बाद फाइल कर ना हूं देंगे हमारी फाइल का नाम है ठीक है क्हिस डी ज्ञारी टैक्स फॉं में है इसके बाद हम यहाँ पर मोर्ड देंगी कि हम Krit een अब Hier बाब खार district उसके बाद हम यहां पर fh नहीं पर हम सीख function यूच करते हैं नहीं पर यह पर यहां फाल अब जे लिए fh उसके बाद लगा दिया उसके बाद हम सीख function कर यूच कहते हैं अब उसके अंदर हमें कुछ offset parts कराने पड़ेंगे और mode चलिए यानि बिग्निंग से हमारी वहर्ट्स है इसलिक को मतलब विग्निग और 10 यहां पर हमारा पहुंच गया है यहानि फिर्ट वैल्यू दी कहां पहुंच गया जिरो से 10 पहुंच गया है उसके यहां पर वह ले ले रहे नहीं पर रहीं इस से यह चल जाए कि यहां पर हमारा फाइल कहां था पहुंच गया है कि हम्मारी फाइल जो होती यह वी जी पी जीरो सा और पहुंच गहीं है तो फडियों को चुछ लाएन यहां पर पर प्रिंट करा ले रहा है ए फ हेच डॉट झीड हमारी जो हम सुरिट पहुंच गई है यानि फाइल पुर्ण पर पहुंच गई है उसके बाद हमारे 15 फिप्तीन वैट्स फिप्टीन पर दिया है उसके बाद की तो यहां पर हम यहां पर एक मैसेज प्रिंट एप रहा है वो 15 वाइट यहाँ पे स्पेस दे दे थे थे हैं 15 वाइट अप्तर चैंजिंग दी फायल पॉिंटर अप्तर दी चैंजिंग दी पोडिशन ओ फायल वेक्टर पोडिशन ओफ फायल पॉइंटर हमने जो फायल पॉइंटर है कि जो पोडिशन चैंज कर दी हैं अभी अभी दीरो पर था जूद्वार हमने टैन पास कर दिया नहीं टैन वाइट्स वह आंगे निकल लिए अब माल से हमारी जो 15 वाइट्स है वो प्रेंट करा दे उसके रही है देखते हैं कि कोछ मिश्यक हूँदी अलब फायल कि अथा रही है कि यहां पे ऐसे शूद सब्सक्राइब कर दिया देखिए अब हमारा यहां पर मैसेश डिस्पली हो गया जो हमने डवल इंवर्टेट कॉमा के अंदर लिखा था 15 वाइट्स आफ्टर चेंजिंग दपोजिशन ऑफ फाइल पॉइंटर ठीक है उसके बाद जो फिरिंट आ गया है यानि जो रीडो के अब देखिए यह वर्ट जो हमें मिले है इंग फिफ्टीन वर्ट होंगे देखो यहां से लेकर हमारा लाश्ट टीता देखिए यहां पर इस पेस है उन्हें भी एज़ा करेक्टर यूच किया गया यह नि वार्न टू ट्री फोर फाइए नाइट नैं टैन एलावन ट्वा अब अब इस तरहिक से आप सीख वंक्षन कर सकते हैं ठीक तैस वीडियों हमने विटियों टैल फंक्शन के वारे में इसके बाद हम हम अग्ली वीडियो में राइट मोड के फांक्शन देखेंगे तीकर तिया यहां और इस तरीके से आप सीख function में यहां पर आप backward value दे सकती हो forward दे सकती हो ठीक है यह आपके फाइल की पोजिशन करेंट में आप उसे चेंज करा सकती हो इस तरीके से यह हमारी जो करेंट पोजिशन थी जीज रही पे थी हमने जीड नहीं की ती उसके बाद हमने 10 पोसे फाइल पोजिशन कर दिया तो उसके बाद के 15 वर्ट से यहां पर प्रेंट होगा है तो इस तरीके साब कर सकते हैं तो आई वोफ आपको समझ में आया होगा अच्छे से तो अगरी वीडियो मिलते हैं जहां पर हम राइट मोड के फांक्शन लेकर आएंगे चलिए थैंक्यू